Hello and welcome back. आज के इस वीडियो में हम कुछ जबरदस्त जानकारी जानने वाले हैं। नींबू एक सिट्रस फ्रूट की श्रेणी में आता है, जिसका बहुत से लोग इस्तेमाल तो करते हैं, लेकिन ज़्यादातर लोग यह नहीं जानते कि नींबू शरीर में जाने के बाद आखिरकार करता क्या है और इसका पूरा फायदा उठाने के लिए इसे कब और किस तरह इस्तेमाल करना चाहिए। नींबू को पानी के साथ इस्तेमाल करते हैं तो इससे आपके शरीर में होता क्या है। शुरू करते हैं नंबर एक से। हर रोज नींबू पानी का इस्तेमाल करने से यह कुछ हद तक स्किन को एंटी एजिंग इफेक्ट भी प्रोवाइड करता है। इसका मतलब है कि आपकी स्किन में रिंकल्स जल्दी नहीं आते हैं। बेसिकली एक तरह का मसल्स फाइबर होता है जो कि आपकी स्किन को आपस में मजबूती से जोड़े रखने का काम करता है, जिस वजह से एजिंग प्रोसेस काफ़ी हद तक स्लो डाउन हो जाता है। टिश्यू काम होते हैं, उनकी स्किन वक्त से पहले ही लूज होने लगती है और इतना ही नहीं, ब्रश करते वक्त मसूड़े से खून आना भी कोलेजन टिश्यू कमजोर होने की वजह से हो सकते हैं, लेकिन आपकी हड्डियों के जोड़ों के बीच भी मौजूद होता है क्योंकि इसे मजबूती प्रदान करने का काम करता है। चेहरे पर रिंकल्स उतना ही देर से आते हैं, इससे मसूड़े ज़्यादा हेल्दी और जोड़ों के बीच मौजूद कटीले टिश्यू ज़्यादा मजबूत होते हैं। शरीर में कोलेजन टिश्यू बनने में विटामिन सी एक बहुत ही अहम रोल प्ले करता है और नींबू में विटामिन सी अच्छी खासी मात्राएं पाया जाता है। नंबर दो, लीवर डिटॉक्सिफिकेशन करने में भी मदद करता है। फैटी लीवर की प्रॉब्लम को प्रिवेंट करने और लिवर फंक्शन को इम्प्रूव करने में भी मददगार होता है। हमारे शरीर का एक ऐसा अंग होता है जो कि फिल्टर की तरह काम करता है। इसका मतलब है कि ये हर वक्त आपके खून को फिल्टर करके साफ करने का काम करता है। इसी वजह से धीरे धीरे लीवर के अंदर टॉक्सिन जमा होने लगते हैं, फैटी लीवर की प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। नींबू में कुछ ऐसे फाइटोन्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं जो कि लीवर में मौजूद फैट और टॉक्सिन को ब्रेकडाउन करके लीवर को डिटॉक्सिफाई करने का काम करता है। जिनको पहले से ही लीवर की प्रॉब्लम है, उन्हें अच्छे रिजल्ट के लिए नींबू पानी का इस्तेमाल करने के साथ साथ खाने में हाई वेजिटेबल्स और डाइट को फॉलो करना चाहिए। नंबर तीन, इम्प्रूव इम्यून फंक्शन। हमारे शरीर में बीमारियों से लड़ने के लिए ताकत होती है, जिसे इम्यून सिस्टम या इम्यूनिटी पावर के नाम से जाना जाता है। जब शरीर की इम्यूनिटी पावर कमजोर होती है तो बार बार सर्दी, जुकाम, बैक्टीरिया और वायरल इन्फेक्शन होने लगते हैं। विटामिन सी आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत करके शरीर को बीमारियों से बचाने में मददगार होता है। पूरे दिन में आपके शरीर को जितना विटामिन सी की जरूरत होती है, उसका 50% सिर्फ एक नींबू का इस्तेमाल से ही पूरी हो जाती है। और अगर आपने दिन भर में दो नींबू का इस्तेमाल कर लिया तो इससे 100% पूरे दिन की विटामिन सी की जरूरत है पूरी हो जाती है। नंबर चार, प्रिवेंट हार्ट डिजीज। नींबू आपके दिल की नसों में होने वाली ब्लॉकेज को रोकने में भी कुछ हद तक मददगार होता है। दरअसल जब शरीर में विटामिन सी की कमी होती है तो नसों की दीवार आसानी से डैमेज होने लगती है और फिर उसे डैमेज जगह पर धीरे धीरे फैट और कोलेस्ट्रॉल जमा होकर ब्लॉकेज पर नींबू के इस्तेमाल से शरीर को विटामिन सी मिलता है, जो कि नसों की दीवार को मजबूत बनाने का काम करता है। इसलिए जो लोग एक अच्छी डाइट फॉलो करने के साथ साथ हर रोज नींबू पानी का भी इस्तेमाल करते हैं, दिल की बीमारी होने के चांसेस काफ़ी कम हो जाते हैं। नंबर पाँच, प्रिवेंट किडनी स्टोन। गुर्दे में पत्थर होने से बचने के लिए बेस्ट फूड आप खा सकते हैं, उसमें नींबू का ही नाम आता है। आमतौर पर सबसे बड़ा किडनी स्टोन जो कि ज़्यादातर लोगों में देखने को मिलते हैं, वह कैल्शियम ऑक्सलेट नाम का किडनी स्टोन। ये स्टोन कैल्शियम और ऑक्सलेट के आपस में मिलकर किडनी में जमा होने की वजह से बनते हैं। नींबू में एक ऐसी चीज़ होती है जिसे सिट्रिक एसिड के नाम से जाना जाता है। ऑक्सलेट से बाइंडिंग करके किडनी में स्टोन बनने से रोकने के साथ साथ बने हुए स्टोन को तोड़ने में भी मददगार होता है। बल्कि जिन लोगों को किडनी स्टोन की प्रॉब्लम है, उन्हें दिन भर में दो से तीन बार नींबू पानी का इस्तेमाल जरूर करना चाहिए और नॉर्मल साइज के गिलास से 10 से 12 गिलास सादे पानी का भी स्वरूप इस्तेमाल करना चाहिए। नंबर छः, फैट लॉस। नींबू पानी वजन घटाने के मामले में बहुत ही मशहूर है और जिसकी वजह से जो लोग बेचारे पहले से ही पतले हैं, वह नींबू का नाम सुनकर ही डर जाते हैं कि कहीं इसके इस्तेमाल से वजन और भी कम ना हो जाए। और जो लोगों का वजन बहुत बढ़ा हुआ है, वो वजन कम करने के लिए खूब दबाकर नींबू का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन जहां तक बॉडी फैट यानी शरीर से चर्बी कम होने वाली बात आती है, तो नींबू इनडायरेक्ट थोड़ी मदद करता है। नींबू ब्लड शुगर को कंट्रोल करने का काम करता है, जिससे आपके शरीर में इंसुलिन हार्मोन कम मात्रा में रिलीज होता है और जब ऐसा होता है तो आपकी बॉडी फैट थोड़ा कम स्टोर करती है। लेकिन आपको समझ लेना चाहिए कि फैट लॉस में भी नींबू का बहुत ही थोड़ा ही रोल होता है, इसलिए आप नींबू पानी को ऐसे हेल्थी ड्रिंक के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। इस गलतफहमी में बिल्कुल भी ना रहे हैं कि ज़्यादा नींबू पानी के इस्तेमाल से आपका वज़न जल्दी से कम हो जाएगा, क्योंकि वज़न का घटना और बढ़ना दोनों ही आपके पूरे दिन के खाए जाने वाले खाने पर डिपेंड करता है। शरीर को कैंसर जैसी बीमारी से बचाने में भी कुछ हद तक मददगार होता है। हालांकि यह फ़ायदा मिलने के लिए आपकी लाइफस्टाइल भी ठीक होना जरूरी होता है। नींबू पानी पीने में कौन सी गलती नहीं करना चाहिए, तो सबसे पहले से आपको इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि अगर आप नींबू पानी का इस्तेमाल करते हैं तो इसमें चीनी इस्तेमाल आपको नहीं करना चाहिए, नहीं तो नींबू पानी पीने का मतलब ही खत्म हो जाता है।
दूसरी बात यह कि नींबू थोड़ा एसटीडी होता है, जो कि हर रोज गिलास को मुंह से लगाकर पीने से ये दांतों को थोड़ा नुकसान पहुंचा सकता है। इसलिए बेहतर यह है कि इसे पीने के लिए स्ट्रांग का इस्तेमाल करना चाहिए। नींबू का कब और किस तरह इस्तेमाल करना चाहिए? सबसे आसान तरीका यह है कि आप आधे या एक नींबू को एक गिलास बहुत ही हल्के गर्म पानी के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। अब चाहे तो इसे नॉर्मल पानी के साथ भी इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन बहुत ज़्यादा गर्म पानी के साथ इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि नींबू में मौजूद विटामिन सी हीट सेंसिटिव होता है, जो कि ज़्यादा गर्मी के संपर्क में आने से नष्ट होने लगता है। नींबू के छिलके में भी बहुत से पोषक तत्व मौजूद होते हैं। अगर आपके पास टाइम हो तो नींबू के रस को निचोड़कर एक बर्तन में निकलना और फिर छिलके को पानी में डालकर गर्म कर ले। जब पानी उबलने लगे तो गैस बंद करके पानी को ठंडा होने के लिए छोड़ दें और फिर से पानी ठंडा हो जाए तो बर्तन में निकला हुआ नींबू का रस पानी में डालकर इस्तेमाल किया जा सकता है। इस तरह से नींबू के ज़्यादा फायदे आपके शरीर को मिल जाते हैं। इसका कब इस्तेमाल करना चाहिए? आमतौर पर सबसे बेहतर यह है कि सुबह खाली पेट नींबू पानी का इस्तेमाल करना चाहिए, लेकिन अगर आप चाहे तो दिन में कभी भी इसका इस्तेमाल कर सकती है। इस बात का ख्याल रखें कि नींबू पानी पीने में और खाना खाने के बीच एक से दो घंटे का गैप आपको जरूर रखना चाहिए, क्योंकि कुछ खाने की चीज़ के साथ नींबू का मेल नहीं बनता है। तो आप नींबू पानी का इस्तेमाल करते हैं कि नहीं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और आपका कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। ऐसे ही मज़ेदार वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care and bye.